आप सभी को नमस्कार। 24 घंटे के भीतर ईरान ने तीन कंट्री Syria, Iraq और Pakistan पे हमला किया। यानी वहां पे अब ईस्ट Middle East में अभी टेंशन का माहौल है। Pakistan ऑलरेडी हमला कर चुका है ईरान पे। इसका मैं एक वीडियो बनाया हूं जिस ऑपरेशन का नाम उन्होंने रखा मार्ग बर समराचार, यानी विद्रोहियों का अंत। अब यह Middle East में जो टेंशन है, अब सवाल उठता है कि क्या इंडिया पे उसका असर पड़ेगा, कैसे असर पड़ेगा, किन किन क्षेत्रों पे कनेक्टिविटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, किस पे कितना असर पड़ेगा, इस वीडियो का थीम है। मींस इस वीडियो के माध्यम से ये हम जानेंगे कि ईरान ने जो तीन कंट्री पे 24 घंटे के अंदर में बमबारी किया, सबसे पहले जानेंगे कि क्यों किया बमबारी, ईरान क्या चाहता है, और ये जो Middle East में ऑलरेडी पहले से टेंशन था कि इजराइल हमास टेंशन, और इसमें इस टेंशन का क्या मतलब है Middle East में, ये सारी चीज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। चलिए पहले शुरू करते हैं न्यूज, लेकिन उससे पहले अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए चर्चा में क्या है, 24 घंटे के अंदर, 24 घंटे में ईरान ने तीन डिफरेंट कंट्री पे ड्रोन से अटैक किया, missile से अटैक किया। और तीन डिफरेंट कंट्री कौन है? Iraq है, Syria है और Pakistan है, टेरिटरी है। क्लियर। और इस पे अटैक करने के बाद इंडिया, ईरान का जो, जो आर्मी है, Iran Islamic Revolutionary Guard IRGC, वह यह दिखाना चाहते हैं कि रीजनल जो मिलिट्री पावर है क्षेत्रीय, वह हम सबसे आगे है। क्लियर। और उन्होंने बोला कि जो भी यूएस बेस है Middle East में या इजराइल का जो बेस है, माने सेना वहां रहते हैं तेल अवीव हाइफा में, वह हमारे बैलिस्टिक missile के रेंज में है, जब भी चाहे उड़ा सकते हैं। अब यह जो हमला ईरान किया, इसका कारण क्या है? इसका कारण है यही कि शुरू में 3 जनवरी को उनके Kerman province पे, Kerman province पे हमला किया गया, जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए। इसके कारण इन्होंने ये Middle East में इस तरह का तबाही मचा रखा है। क्लियर। ये जो करमन है, यहां पे सबसे पहले हमला किया गया 3 जनवरी को। उसके बाद में इन्होंने Iraq में यहां हमला किया, Syria में यहां हमला किया, Syria में, और Pakistan में यहां हमला किया। अब देखिए यह हुआ क्या था, क्यों हमला करमन पे किया गया और क्या इसका मतलब है, ये सारे देखिए। 3 जनवरी को देखिए एक जनरल Qassem Soleimani है जो कि Quds Force के कमांडर थे। क्वाड फोर्स है ईरानियन के फोर्स का 5 ब्रांच है, उस 5 ब्रांच में से एक ये ब्रांच है क्वाड। क्वाड यह बड़ा सोफिस्टिकेटेड ब्रांच है, यानी अति आधुनिक वीपन यूज करते हैं, अनकन्वेंशनल वीपन यूज करते हैं। इनके कमांडर थे Qassem Soleimani. इनका यूएस ने जनवरी 2020 में हत्या कर दिया, ड्रोन से मार दिया।
इनके मेमोरियल में यानी इनके याद में करमन पे जो साउदर्न साउदर्न ईरान में है वहां पे बहुत लोग इकट्ठे हुए थे, वहीं पे दो ब्लास्ट हुआ अचानक, जिसमें लगभग चौरानवे लोग मर गए। और इस ब्लास्ट का जिम्मेदारी किसने लिया? इस्लामिक स्टेट आईएसएस ने लिया, जो कहाँ का बेस है? अफगानिस्तान बेस्ड है। उन्होंने बोला कि हाँ हमने ये अटैक किया है, क्लियर। और उन्होंने यह भी बोला कि यह जो अटैक है वह गाजा वार जो हो रहा है इजराइल और हमास पे सात अक्टूबर से शुरू है 2023, इसमें ईरान जो अपना मिलिटिया जो भेजे हैं, आदमी भेजे हैं या अटैक करवा रहे हैं यूएस और इजरायली ट्रू, इसका या रेड सी में कमर्शियल वेसल्स वगैरह हाईजेक किए जा रहे हैं हौथी के द्वारा, उनको भी सपोर्ट ईरान करते हैं, उसी का यह बदला है, उसी का यह बदला है। आ गया समझ में? यानी रीजनल क्राइसिस वहां पे शुरू हो गया और उसी के बदले ईरान ने यह तीन कंट्री पे बमबारी किया ड्रोन मिसाइल्स वगैरह से। ये देखिए थोड़ा, ये करमन है, यहीं पे सुलेमान भाई साहब का मेमोरियल बना हुआ, यहीं पे बहुत लोग इकट्ठा होकर उनको याद कर रहे थे। वो क्वाड के कमांडर थे जो 2020 में उनकी मौत हो गई, ड्रोन यूएसए ने मार दिया। अब यहीं पे हमला कर दिया। इस हमले के बाद में क्या किया, या ईरान ने यहाँ Iraq में हमला कर दिया। और Iraq में कहाँ पे हमला किया, वह ऐसा माना जाता है कि स्पाई हेडक्वार्टर जाता है इजराइल मोसाद का, इन इरबिल, वहां पे उन्होंने स्ट्राइक किया। इसके अलावा Syria में किया, ऐसा माना जाता है Syria में इस्लामिक स्टेट पे टारगेट किया गया, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया। यहाँ पिंजौर में भी हमला किया गया, पिन, पंजगुर में Pakistan में, जिसपे मैंने एक वीडियो ही बनाया। यहाँ पे उनको लगता है बलूच वाले हैं, जैसे अदल है, इस पे मैं एक वीडियो बनाया हूँ। तो तीन जगह अलग अलग उन्होंने हमला कर दिया, क्योंकि यहाँ करमन पे उनके सुलेमान भाई साहब का जो मौत हुआ था उनका मेमोरियल में उन्होंने हमला किया आईएसएस। क्लियर। अब हम देखते हैं कि इंडिया का क्यों इतना रुचि है वेस्ट एशिया में, पश्चिम एशिया में, क्यों, क्या इसे बिगड़ जाएगा? बहुत चीज बिगड़ सकता है। देखिए, चूंकि हमारे पास नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, यानी पड़ोसी पहले, इसके इसके साथ हमने look east policy, look west policy बनाया है। तो इसमें इंडिया जो है का एक्सटेंडेड नेबरहुड है, माने एकदम नेबरहुड नहीं लेकिन ये भी नेबरहुड है। इसमें लुक वेस्ट पॉलिसी है जो कि इंडिया का जो रणनीतिक रुचि है, इसमें स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है। तो अगर यहाँ पे पीस होगा, स्टेबिलिटी होगा, मींस इंडिया में भी पीस और स्टेबिलिटी होगा। क्लियर। चूंकि नेबर है, नेबर अगर लड़ाई करेंगे, पड़ोसी लड़ाई करेंगे तो असर पड़ेगा। अब आते हैं डायस्पोरा पे, यानी कितने लोग भारत से बाहर रहते हैं इस कंट्री में, Middle East, Middle East में। लगभग तीस परसेंट जितने लोग रहते हैं उसमें से तीस परसेंट बाहर रहने वाले वर्कर जो है वह गल्फ कंट्री से बिलोंग करते हैं, तीस परसेंट। तो वहां पे अगर अशांति होता है तो उनको भी अशांति होगा, यानी इंडिया में अशांति होगा। रिमिटेंस की बात करते हैं, वो लोग वहां जाके काम करते हैं तो कुछ पैसे भी हमारे देश में भेजते हैं।
जितने भी पैसे लोग भेजते हैं उसमें 18 परसेंट का जो हिस्सा है वह अकेले यूनाइटेड अरब इमिरेट्स दुबई से आता है। 5.1 परसेंट हिस्सा जो है सऊदी अरबिया से आता है। कुवैत, ओमन और कतर से भी एक अच्छा कंट्रीब्यूशन योगदान देता है। तो ये सारी चीज डिस्टर्ब हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, Middle East अगर डिस्टर्ब होता है तो। इसके अलावा कनेक्टिविटी की बात करते हैं और और इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, आधारभूत संरचना। एक international north south transport corridor है, या लैंड और सी दोनों ट्रांसपोर्ट है इसमें, जो कनेक्ट करता है इंडियन ओशन से, इंडियन ओशन, पर्शियन गल्फ और कैस्पियन सी। यानी यहां रूस से लेके सेंट, यहां से लेके यूरोप से लेके या पूरा इंडिया मुंबई तक या ना, नावा सेवा तक यह कनेक्ट करता। अब देखिए इसमें बीच में आता है ना वेस्ट एशिया, तो ये भी Iraq है, ईरान है, तो इसमें अगर अशांति है तो यह या, या जो कनेक्टिविटी है वो भी डिस्टर्ब हो जाएगा, है ना, जिसको I N S T C कहते हैं। उसके बाद आते हैं India Middle East Europe corridor. यह क्या करता है, इंडिया यूरोप को वेस्ट एशिया से जोड़ता है, भाया वेस्ट एशिया, यानी इंडिया से यूरोप जुड़ा। देखिए ये इंडिया है मुंबई, हमने कहां पहुंच गया, यूरोप, लेकिन कैसे होके जा रहे हैं, वेस्ट एशिया होके जा रहे हैं, इसीलिए इसको बोला गया India Middle East Europe economic corridor. अब अगर यहां पे अशांति होता है तो क्या यह काम करेगा या कनेक्टिविटी नहीं काम करेगा। तीसरा आ जाता है आपको चाबहार पोर्ट। चाबहार पोर्ट ईरान में है। देखिए ये बड़ा स्ट्रेटेजिक है, यह चाबहार पोर्ट ईरान में, इसको इंडिया ने बहुत कंट्रीब्यूट किया है और यहाँ से पहला कंसाइनमेंट अफगानिस्तान से भी आ गया, अफगानिस्तान में भी अभी गेहूं वगैरह भेजा गया है इसे, तो इसका भी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है। क्योंकि यहाँ से अफगानिस्तान से कुछ आने के लिए यह Pakistan भाया नहीं आना पड़ेगा, क्लियर। और दूसरी बात कि Pakistan में उसी के जैसे एक ग्वादर पोर्ट है जिसका जो निर्माण है चीन कर रहा है, चीन कर रहा है, और यहां चीन से यह सामान यहां आएगा, क्लियर। तो यह ग्वादर पोर्ट के कंपटीशन में हम लोगों ने यह चाबहार पोर्ट तैयार किया। अब चाबहार पोर्ट कहाँ, ईरान में है। अगर इस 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 कनेक्टिविटी में भी डिस्टरबेंस होगी, चूंकि ईरान से होके आ रहा, तुर्कमेनिस्तान है ना, अफगानिस्तान है, यानी अगर वेस्ट एशिया में डिस्टरबेंस होती है तो ये भी कनेक्टिविटी डिस्टर्ब हो जाएगा। यह बड़ा स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। यहाँ चाइना डेवलप कर रहा है, हम लोग यहाँ डेवलप कर रहे हैं। चाइना इसमें दुश्मनी है, जानते हैं, ये सुन्नी है, एशिया है। अभी जैसे लदल यहाँ पे हमला किया था ना, <coughs> अब आ जाते हैं एनर्जी सिक्योरिटी की बात करते हैं, ऊर्जा की। अभी जो भी हम ऑयल, क्रूड ऑयल वगैरह यूज करते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट यूज करते हैं, 80% से ज़्यादा ऑयल और लगभग 50% से ज़्यादा गैस अभी हम लोग बाहर के देशों से मंगाते हैं, उसमें से वेस्ट एशिया का हिस्सा सबसे ज़्यादा है। मोटा मोटी वेस्ट एशिया से ही ज़्यादातर मंगाते हैं। Iraq और सऊदी अरबिया जो है मेजर ऑयल सप्लायर है हमारे यहाँ। कतर जो है मेजर एलएनजी यानी लिक्विड नेचुरल गैस का सप्लायर है। अगर यहाँ डिस्टर्बेंस होता है तो डिस्टर्बेंस तो होगा, हर जगह महंगाई बढ़ जाएगी, ये लोग महंगाई बढ़ जाएगा, हर जगह हर चीज़ बढ़ जाएगा। अगर ये ऑयल पे बढ़ गया तो ट्रांसपोर्टेशन बढ़ेगी, ट्रांसपोर्टेशन बढ़ेगा तो हर चीज़ का महंगाई बढ़ जाएगा। Clear? So this is all about the news. तो जो अभी वेस्ट, वेस्ट एशिया में, Middle East में जो डिस्टर्बेंस चल रहा है, ईरान हो गया आपको, ईरान जो Iraq, Syria और, और Pakistan पे हमला किया, इजराइल हमास का मामला हो गया, इससे इंडिया को इतना डिस्टर्बेंस हो सकता है। So this is all about the news. इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग देख सकते हैं। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.